इंदौर के नगरीय निकाय और पंचायत चुनाव के लिए बुधवार को वार्डों का आरक्षण हो चुका है। इंदौर नगर निगम के पिचासी में से चौंतीस वार्ड आरक्षित किए गए हैं। महिलाओं को पिचासी में से अलग अलग श्रेणियों में बयालीस वार्ड मिले हैं। जिस ओबीसी आरक्षण को लेकर इतनी मशक्कत हुई, उसके वार्ड 21 से घटकर 18 रह गए। तो वहीं इसके बाद कई नेताओं के समीकरण भी बिगड़ गए। इसी पर देखिए हमारी यह खास रिपोर्ट।
इंदौर की ओबीसी आरक्षण को लेकर अधिकारियों का कहना है कि शहर में ओबीसी की जनसंख्या 21 प्रतिशत है। इसके मान से वार्डों का आरक्षण किया गया है। कई एमआईसी मेंबरों समेत काफी समय से पार्षदी का आनंद उठा रहे नेताओं को अब नई सियासी जमीन तलाशना होगी। किन किन नेताओं को अब नई जमीन पर जाकर पार्षद की जंग लड़ना पड़ सकती है, आप भी जानिए।
बीजेपी के इन नेताओं के लिए बदले समीकरण। अजय सिंह नरूका निगम सभापति रहे। उनका वार्ड बयालीस सामान्य महिला हो गया है, जिनकी नजर अब वार्ड उनचास पर है। हालांकि वहां नेताओं की फहरिस्त काफी लंबी है। दिलीप शर्मा वार्ड तिरालीस से पार्षद और एमआईसी मेंबर रहे। वार्ड ओबीसी आरक्षित हो गया है। उनके लिए वार्ड पचास मुफीद है। वार्ड पचास अब सामान्य वार्ड हुआ है। सूरज कैरो वार्ड पैंतालीस से पार्षद और एमआईसी मेंबर रहे। वार्ड अनुसूचित जाति महिला हो चुका है। हालांकि उनकी पत्नी निर्मला सूरज कैरो के लिए विकल्प खुले हुए हैं। चंदू शिंदे वार्ड पच्चीस से पार्षद और एमआईसी मेंबर रहे हैं। उनका वार्ड महिला के लिए आरक्षित हो चुका है। पहले भी चारों बार वार्ड बदलना पड़े थे। सुधीर देड़गे वार्ड सत्तर से वो पार्षद रहे। वार्ड सामान्य हो चुका है। वे ओबीसी वार्ड बहत्तर में संभावना ढूंढ रहे हैं। अश्विनी शुक्ला, संतोष सिंह गौर, दीपक जैन तीनों पूर्व पार्षदों को इस बार अपने वार्ड बदलने होंगे। कांग्रेस नेताओं के लिए कुछ यूं बदले समीकरण। प्रीति गोलू अग्निहोत्री वार्ड एक, पिछली बार महिला वार्ड होने से प्रीति पार्षद रही, अब सामान्य हो चुका है। सामान्य होने से पति गोलू अग्निहोत्री के लिए संभावनाएं खुली हैं। विनीतिका दीपू यादव वार्ड दस से पार्षद रही, वार्ड अब सामान्य हो गया है। चिंटू चौक से वार्ड इक्कीस से दो हज़ार पंद्रह में पत्नी पार्षद रही, इस बार वार्ड सामान्य है, खुद भी लड़ सकते हैं। फौजिया शेख अलीम वार्ड तिरपन से पार्षद और नेता प्रतिपक्ष रही, इस बार वार्ड अनारक्षित है, बेटे को भी आगे बढ़ा सकती हैं फौजिया। छोटे यादव वार्ड पचपन से पार्षद रहे, लगातार पांच बार से पार्षद हैं और इस बार वार्ड महिला हो चुका है, उन्हें नया वार्ड ढूंढना होगा। सर्वेश तिवारी
वार्ड नौ से पिछली बार पत्नी पार्षद रहीं। इस बार वार्ड ओबीसी के लिए आरक्षित है। तिवारी ने चुनाव लड़ने से ही इनकार कर दिया। नेताओं के इस बिगड़े समीकरणों के चलते अब कई लोगों के चेहरे खिले हुए दिखाई दे रहे हैं, तो कईयों ने अपनी नई जमीन को मजबूत करने के लिए अपने आकाओं को साधना शुरू कर दिया है। लेकिन सत्ता के सेमीफाइनल में कई नेताओं की बलि चढ़ने की भी संभावनाएं राजनीतिक पंडित जता रहे हैं। Bureau report, MP news, Indore.